सबी सात्यों को नमस्कार इस वक्त एक और वड़ी वीहिदी दर्दनाक ताज़क ख़वर सामनारी है एक घटना इतनी भयानक है कि इसे देकर लोगों की रूहे काप चाती है आपको लाइफ लेका हैं आपको बताना चाहेंगे अच्छानक ट्रेन के कोश में वीशन आग लग हो जाती है जिस समय आग लगती है उस समय ट्रेंड कोश में करीव 63 लोग मौशूद थे इन में से 69 लोग हैं जल जाते हैं और जिन में से 9 लोगों की मोखे पर ही मौत हो जाती है बाकि सभी घैलों को अस्पताल में भरती कराया है चलिए क्या पूरों मामला देंगे इस गया था जानकारिक मुताबिक बताए जारा है जिस ट्रेवल एजनसी के करमचारी से बात की गई अंकुर ने बताया कि 17 अगस्त को सीतापूर से रामेश्वरम के लिए टूर गया था और इसमें 63 यात्री मौजूद थे और इनकी 30 अगस्त को बापसी भी थी लेकिन आपको सीताफूर लखिमपूर और अन्य जिलों से संबंदित थे मदूरे कलेक्टार म संगीता ने बताया कि सुबह कोफी वनाते समय इस्टोप जलाया और तवी सिलेंडर में भायनक ब्लास्ट हो गया ब्लास्ट होते ही पूरे कोच में अफरा तफ्रीम मत जाती है कुछ लोगों जुलस जाते हैं जिसमें से नो लोग जादर जुलस जाते हैं जिनकी मौके पर ही मौत हो जाती है रेलवेक मुताविक की हादसा मदूरे यार्ड में खड़े कोच में उस वक्त होता है जब करीब सुबह के 5 बचकर 15 मिनट हुए थे और यहां फार फाइर टीम है कुछी मिन चनल लीटों के बाद यानि काद गंटे बाद 5 बचकर 45 मिनट पर पहुंचती है और 7 बचकर 15 मिनट के आज सपास आग को पूरी तरह भुजा लिया जाता है लोगों को गाहिल लोगों को अस्पताल में पहुँचा दिया जाता है लेकिन नो लोगों की मौत की खबरें शामना रही है मरतागों के फरिवारों के लिए 15 लाख रुपे का मौपज़ा दिया जाएगा जिसमें 10 लाख रेल बे के दौरा और तमिल्नाडो के मुक्य मंत्री एमके स्टालिन के दौरा 3 लाख रुपे और वहीं मुक्य मंत्री योगी आदेतिनाद के दौरा 2 लाख रुपे आर्थिक साहिता देना का एलान किया है साथ में गाहिलों का उचित इलाज की विवस्ता की गई है देते रिंगे तादे खबरें बने रहिए S24 News के साथ